सो ये गाइस, loan Repayment से जुड़ा हुआ कुछ इस तरीके का मैसेज जो है लोगों के phones पर आ रहा है। हो सकता है कि आपके फ़ोन पर भी कुछ इस तरीके का मैसेज जो है आया हो, और अगर इस तरीके का मैसेज आपके फ़ोन पर आया है तो इस वीडियो को कंप्लीटली ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि बेसिकली इस मैसेज को देखने के बाद आपको क्या करना है, क्योंकि इसमें लिखा हुआ है कि आपके दोस्त ने, पिता ने, माता ने, इसने, उसने, रिलेशन वालों ने, रिश्तेदारों ने, मतलब कुल मिला करके किसी ने भी जो है आपके जानने वाले ने, चाहे कोई भी हो, वो लोन लिया और लोन के अमाउंट को पे नहीं कर रहा। और ऐसे में जो है हमारे पास आपका नंबर था और हमने जो है आपको टेस्ट किया है, इसलिए क्योंकि आप जो है उसको समझाइए बुझाइए और उसको जो है बोलिए कि भाई लोन का अमाउंट पे करने के लिए, अदरवाइज़ उसके ऊपर जो है लीगल एक्शन लिया जा सकता है और ये किया जा सकता है, वो किया जा सकता है। और बेसिकली इस तरीके के मैसेज जो है दोस्तों दोनों लोगों को आ रहे हैं। पहला लोग तो वो जिसके वाकई में किसी दोस्त या फैमिली रिश्तेदार ने जो है लोन लिया है, और दूसरा उन लोगों को जो कि भाई मतलब बिल्कुल उसको जानते ही नहीं है। दोस्तों बहुत बार ऐसा होता है कि हम अपने फ़ोन में जो है किसी के भी नंबर को जो है सेव कर लेते हैं कुछ समय के लिए, लेकिन उसको डिलीट करना भूल जाते हैं और ऐसे में वो नंबर जो है काफ़ी लंबे समय तक हमारे फ़ोन में ही स्टोर रह जाता है और उसका हमें पता भी नहीं होता है। तो यही चीज़ होता है भाई, सेम यही कहानी है कि मान लो किसी बंदे ने लोन लिया है और उसके फ़ोन में आपका नंबर जो है सेव है, किसी भी रीज़न से उसने नंबर सेव किया था, लेकिन भाई उसने डिलीट करना भूल गया और इस बीच उसने जो है उस ऐप को डाउनलोड करके लोन वगैरह ले लिया और उस ऐप ने क्या किया कि उसके कॉन्टैक्ट्स का बैकअप ले लिया। और इस बंदे ने क्या किया कि इसने लोन का अमाउंट को पे नहीं किया, फिर पे करने में देरी लगाया, जो कुछ भी, जिस वजह से जो है वो ऐप वाले जिन्होंने उसका कॉन्टैक्ट्स का बैकअप लिया हुआ था वो अब आपको जो है सामने से टेस्ट करेंगे कि भाई आप इस बंदे को जानते हो, इसका जो है लोन चल रहा है और उसको लोन बोलो जल्दी से क्लियर करने के लिए, वरना इस पर पेनल्टी लग सकता है, ये हो सकता है, वो हो सकता है। कुछ इस तरीके का एकदम इस तरीके का मैसेज जो है देखने को मिलता है। तो ऐसे में आप लोगों को क्या करना है, यही आप लोग सोचते होंगे कि भाई इस बंदे को मैं प्रॉपर जानता नहीं हूँ, आखिर कौन है क्या है। और ऐसे में आप लोग यही सेम क्वेश्चन आप लोगों के माइंड में भी आता होगा कि मैं करूं क्या, क्योंकि मैंने तो लोन लिया नहीं और मैं इसको जानता नहीं हूं। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। अगर आप इसको नहीं जानते हैं तो बस आप जो है ब्लॉक एंड रिपोर्ट कर दीजिए, simple block and report. WhatsApp पर आपको ब्लॉक एंड रिपोर्ट कर देना है और इग्नोर मार देना है, ठीक है। या फिर आप ये भी कर सकते हैं कि उसमें आप लिखिए उसको, उस ऐप वाले बंदे को जो भी आपको मैसेज सेंड कर रहा है उसको लिखिए, उसे पूछिए कि भाई ये कौन है और तूने क्या मुझसे पूछ करके इसको लोन दिया था जो तू मुझसे कह रहा है कि भाई इसको लोन पे करवाओ वरना इस पर पेनल्टी लगेगा, ये लगेगा, वो लगेगा, जो लगाना है लगा, लेकिन मुझे क्यों मैसेज कर रहा है। तो कुछ इस तरीके की बातें अगर आप लोग करने लगोगे ना दोस्तों, तो इस तरीके का जो ऐप वाले हैं जितने भी जो कि इस तरीके का काम करते हैं, उनकी हिम्मत नहीं होगी किसी को भी इस तरीके का व्हाट्सअप पर मैसेज करने का या फिर ग्रुप में ऐड करके आईडी प्रूफ का और एड्रेस का और नाम का मिसयूज़ करने का उनकी हिम्मत नहीं होगी। इसलिए आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि ब्लॉक एंड रिपोर्ट तो करना ही है, लेकिन पहले थोड़ा सा उसको एकदम डांट देना है कि भाई तूने मुझसे पूछ के जब लोन नहीं दिया उसको तो फिर मुझे इस तरीके की चीज़ें क्यों सेंड कर रहा है, आखिर मुझे क्यों बोल रहा है कि इसने लोन लिया है उसको पे करवाओ वरना पेनल्टी लगेगा, ये लगेगा, वो लगेगा। ओवरऑल आपको जो है उसको डांट देना है कि भाई तेरे तेरे पास मेरा नंबर आया कैसे और तू मुझे मैसेज कर क्यों रहा है, मतलब समझ रहे हो आप लोग, कुछ इस तरीके करना है। उसके बाद फाइनली आपको जो है ब्लॉक एंड रिपोर्ट कर देना है। अगर काफ़ी लोग इस तरीके का करेंगे दोस्तों तो इसके ये होगा कि उस लोन वाले को समझ में आ जाएगा कि भाई कॉन्टैक्ट्स वालों पर कॉन्टैक्ट करना सही नहीं है, और उसके बाद वो लोग जो है थोड़ा सुधर सकते हैं। वो लोग जो है लोगों के आईडी प्रूफ को, डिटेल्स को जो है इस तरीके से शेयर नहीं करेंगे किसी के भी साथ। ठीक है दोस्तों, तो आपको जो है ब्लॉक एंड रिपोर्ट कर लेना, लेकिन उससे पहले आप लोग को उसको जो है डांटना है ताकि वो आगे से ऐसी गलती नहीं करे। अब मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट awareness video में। अगर आपके साथ कोई भी लोन ऐप में या किसी भी ऐप में किसी भी तरीके का स्कैम हुआ है, उसकी जानकारी को आप मुझ तक पहुँचा सकते हैं। मेरा Instagram आईडी और Gmail आईडी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा और मिलिए मुझसे, वहाँ बात कीजिए, मेरे साथ शेयर कीजिए अपने साथ हुए स्कैम को, ताकि उस पर एक awareness video बना करके हम और किसी की हेल्प कर सकें। और अगर चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन कॉल पर प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा। यहाँ पर हमेशा आपको अवेयरनेस से जुड़ा हुआ ही वीडियो देखने को मिलने वाला है, उसके अलावा कोई भी फालतू वीडियो नहीं। चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.